जय हिंद दोस्तों, मैं हूं आशीष और आप सबको india my jaan पर स्वागत है। दोस्तों, आप सब जानते हैं अब अगर अफगानिस्तान में तालिबान ताकतवर हो रहा है या फिर दूसरे आतंकवादी संगठन बम विस्फोट कर रहे हैं या फिर जो भी खराब स्थिति है, आप एक तरीके से अमेरिका की गलत नीति को दोषी ठहरा सकते हो, जिस वजह से तालिबान सत्ता में आने के बाद काफ़ी सारे बुरे हालात अफगानिस्तान के लोगों के ऊपर हुई। आप सब जानते हैं कल kabul air port के बाद धमाके होने के बाद तकरीबन 100 के ऊपर लोगों की जान चली गई थी और उसमें 13 अमेरिकी नागरिक भी शामिल थे। और दोस्तों, ये सब जो अफगानिस्तान में हो रहा है, ना सिर्फ अमेरिका में जो बाइडेन का विरोध हो रहा है, बल्कि यूरोपियन देशों में जो अमेरिका के अलाय है वो भी अमेरिका की नीति को विरोध कर रहे हैं। अब दोस्तों, अमेरिका ऐसा गलती किया है जिसे देखकर आप कह सकते हो एक तरीके से अमेरिका अफगानिस्तान को धोखा दिया है, जिस पर मैं आपको एक बहुत छोटा सा अपडेट देने वाला हूं। जानने के लिए आप आखिर तक के वीडियो को देखते रहिए और ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। आप दोस्तों कल तस्वीर और वीडियो देखे होंगे कैसे kabul air port के बाद धमाका में बहुत सारे लोगों की लाश ऐसे ही ज़मीन पर पड़े थे और साइड में जो छोटा सा कैनाल था, गंदा सा था, उसमें भी कई सारे डेड बॉडी पड़े थे और लोग ऐसे मतलब kabul air port के बाहर वेट कर रहे हैं अपने फ्लाइट के लिए या फिर अफगानिस्तान से अपने जान बचाकर भागने के लिए। आप देखोगे तो आपको बहुत बुरा लगेगा। लोग 7-8 दिन 10 दिन से बहुत कम खाते हुए और बहुत ही कम सुविधा से वेट कर रहे हैं और वहाँ पर खाने और पीने का सामान 700-800 गुना ज़्यादा दाम पर मिल रही है, लेकिन उन लोगों को जान बचाकर वहाँ से भागना है क्योंकि एक बार तालिबान आया तो उन लोगों का जान जाना तय है, क्योंकि वो जब अमेरिका था या फिर नॉर्दर्न आयरलैंड के गवर्नमेंट को सपोर्ट किए थे, इसी वजह से उनको डर है तालिबान उन्हें कभी भी जिंदा नहीं छोड़ेगा। इसलिए आज बम ब्लास्ट होने के बावजूद उस जगह हजारों लोग फिर से वेट करते दिखाई दिए। इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हो जो लोग कह रहे हैं तालिबान बदल चुका है या फिर तालिबान से काबुल के लोग खुश है, ये उन लोगों के मुंह में तमाचा है, क्योंकि पिछले 10-15 दिन में 1.5 लाख 2 लाख के करीब लोगों को निकाला जा चुका है। सिर्फ अमेरिका ही 1 लाख लोगों को अफगानिस्तान से निकाल चुका है। लेकिन दोस्तों, इस यहाँ पर अमेरिका ने एक बहुत बड़ा ब्लंडर या फिर गलती कर दिया, जिसका फायदा अब तालिबान उठाएगा। अब अमेरिका में भी काफ़ी लोग अपने सरकार पर नाराज है। जी हाँ, बाइडेन गवर्नमेंट ने क्या किया कि तालिबान को उन सब लिस्ट दे दिया जो एक तरीके से अमेरिका को पन-, पिछले 15-20 साल में मदद किए थे। अमेरिकी सरकार का ये दलील है कि ये सारे लोग वो सब एरिया में फंसे हुए हैं जहां तालिबान का राज है, तो अब अगर ये लिस्ट तालिबान को नहीं दिया जाएगा तो ये सब लोगों को चेक पोस्ट क्रॉस करते हुए kabul air port पहुंचने में मुश्किल होगा, क्योंकि अब सारे चेक पोस्ट तालिबान की कंट्रोल में है। इसलिए, इसलिए तालिबान के पास अगर ये लिस्ट होगा तो वो आसानी से ये लोगों को आगे आने देगा। और अमेरिका का कहना है कि पिछले दस दिन में एक लाख के करीब लोगों को निकाला भी जा चुका है। लेकिन बड़ा सवाल ये है उस लिस्ट में जो अहम नाम होंगे, ऐसा भी हो सकता है तालिबान उन्हें आगे ना छोड़े और उन्हें जान से भी मार दे। और तालिबान आने के बाद कई हत्याएं भी हुआ है, इस वजह से कई सारे लोग अमेरिका की ये नीति पर नाराज है। लेकिन अब अगर आप जो बाइडेन को देखोगे या फिर उनके गवर्नमेंट को देखोगे, वो तालिबान पर बहुत ज़्यादा भरोसा कर रहे हैं। किस वजह से वो इतना भरोसा कर रहे हैं वो उन्हें ही पता होगा। इतना ही नहीं, अमेरिका की और एक बड़ा गलती के कारण तालिबान ज़्यादा ताकतवर हुआ है। जी हाँ, अमेरिका ने जल्दबाजी में अफगानिस्तान से सिर्फ निकला नहीं है, बल्कि बहुत सारे हथियारों को तालिबान के हाथ जाने दिया है। एक रिपोर्ट के मुताबिक तकरीबन 28 से 30 बिलियन डॉलर का अमेरिकी हथियार अब तालिबान के हाथ लग चुका है। मतलब आप सोच सकते हो तालिबान पहले से ही अब बहुत ज़्यादा ताकतवर हो चुका है। इतना ही नहीं, अब तालिबान के पास 100 के करीब man portable air defence system लगा है। आगे तालिबान ये हथियारों को कब और कैसे इस्तेमाल करेगा हम ठीक से कह नहीं सकते हैं। इसका इस्तेमाल तालिबान आतंकवाद कार्यकलाप में भी कर सकता है। हाँ, डायरेक्ट तालिबान इसका इस्तेमाल ना करे, वो आईएसआईएस या फिर जो लश्कर तोयबा या फिर जैसे मोहम्मद जो आतंकवादी संगठन है उनके जरिए ये काम कर सकता है। क्योंकि आज खुद अमरुल्ला सलेह ने ये कहा है, कल तो जो ब्लास्ट हुआ था उसका जिम्मेदारी आईएसआईएस लिया था, लेकिन आईएसआईएस को सपोर्ट करने के पीछे हक्कानी नेटवर्क है और अब हक्कानी नेटवर्क तालिबान के साथ है। तो एक तरीके से अब तालिबान अपना फेस सेविंग के लिए डायरेक्ट काम नहीं कर रहा है, पीछे से कर रहा है, जैसे पाकिस्तान गवर्नमेंट करता है, जो नॉन स्टेट एक्टर है वो उनके जरिए काम करता है ताकि डायरेक्ट पाकिस्तान आर्मी पर ब्लेम ना आए। लेकिन ये गेम ज़्यादा देर तक नहीं चलेगा, कुछ महीने के बाद सच्चाई सबके सामने आ जाएगा। लेकिन मान लो आगे जाकर ये मैन पोर्टेबल सिस्टम के जरिए तालिबान किसी देश के हेलीकॉप्टर या फिर कोई सिविलियन एयरक्राफ्ट को टारगेट किया तो कितना ज़्यादा नुकसान हो सकता है। इसलिए दोस्तों, अमेरिका अगर खुद को सुपर पावर कहता है तो सुपर पावर का जिम्मेदारी भी बड़ा होता है, लेकिन अमेरिका वो जिम्मेदारी को निभाने से पीछे हट गया। अब अफगानिस्तान के साथ साथ उस एरिया में कई सारे देशों का या फिर लोगों का जान को खतरे में डाल दिया है। आने वाले टाइम में आप जो हालात कल काबुल में देखे वो और भी जगह होगा और कई सारे मासूम लोगों की जान जाएगा, जो काफ़ी दुखद बात है। दोस्तों, आज के टॉपिक में बस इतना ही। आपको ये टॉपिक कैसा लगा नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करके बताइए। दोस्तों, रुकता हूँ, आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और सब्सक्राइब बटन के पास जो बेल आइकन है उसे प्रेस करिए। नमस्कार, जय हिंद।